C I E T N C E R T की ओर से प्रस्तुत है कक्षा पाँच के लिए गणित की पाठ्यपुस्तक गणित का जादू का आठवां अध्याय, नक्शा, पेज 112। आशी अपने स्कूल के साथियों के साथ गणतंत्र दिवस की परेड देखने के लिए इंडिया गेट गई। जब वे सब आराम से बैठ रहे थे तो उन्होंने लाउडस्पीकर पर इंडिया गेट के बारे में सुना। राष्ट्रपति परेड का सल्यूट ले रही हैं। राष्ट्रपति के दाहिनी ओर इंडिया गेट है। इसे पहले विश्व युद्ध में मारे गए सिपाहियों की याद में बनाया गया था। बहुत सारे लोग राजपथ के दोनों ओर बैठे थे। यहीं से परेड गुजरती है। बच्चे आसपास दिखने वाली इमारतों को देखकर उनके बारे में बातें कर रहे थे। यहाँ इंडिया गेट का चित्र है, साथ ही कुछ बच्चे और उनके अध्यापक हैं। देखो अदिति, वो रहा इंडिया गेट। सर ने बताया था कि इंडिया गेट के ठीक सामने राष्ट्रपति भवन है, इसलिए हमारे दाहिनी ओर नजर आने वाली आखिरी इमारत राष्ट्रपति भवन होना चाहिए। पेज 113। यह हेलीकॉप्टर से लिया गया एक चित्र है। यहाँ एक चित्र और एक नक्शा दिया गया है जिसमें राजपथ को दर्शाया गया है, जो इंडिया गेट और राष्ट्रपति भवन को जोड़ता है। अदिति राजपथ पर कहाँ बैठी होगी, उस जगह पर निशान लगाओ। यहाँ दिए नक्शे में राष्ट्रपति भवन, विजय चौक, रफी मार्ग, राजपथ, जनपथ, मानसिंह रोड, कस्तूरबा गांधी मार्ग, डॉक्टर जाकिर हुसैन रोड, तिलक मार्ग, नेशनल स्टेडियम को दर्शाया गया है। Photo और नक्शा। एक, क्या तुमने कभी किसी शहर का नक्शा देखा है? नक्शा एक पर ध्यान दो। इसका चित्र से मिलान करके बताओ कि इंडिया गेट कहाँ है। नक्शे पर इसका चित्र बनाओ। दो, नक्शे के इस भाग में कुछ सड़कें दिखाई गई हैं, उन सड़कों को Photo में ढूंढो। तीन, राष्ट्रपति भवन से इंडिया गेट जाते समय कौन-कौन सी सड़कें रास्ते में आएंगी? चार, नक्शा एक में नेशनल स्टेडियम ढूंढो। क्या Photo में यह तुम्हें दिखाई देता है? पेज 114। Madhya का हेक्सागन। अगर हम नक्शे में जूम इन करें, यानी एक हिस्से को बड़ा करके देखें, तो इसका एक हिस्सा कुछ ऐसा नजर आएगा। यहाँ एक नक्शा दिया गया है। नक्शा दो। यहाँ दिए नक्शे में Janpath, Akbar road, Rajpath, Ashok road, Mansingh road, Shahjahan road, Kasturba Gandhi Marg, Copernicus Marg, Pandara road, children park, India Gate.
शेरशाह रोड, पुराना किला रोड, नेशनल स्टेडियम।
दिए गए हैं।
पीले रंग के भाग की आकृति पर विचार करो। क्या तुमने इस आकृति पर पहले विचार किया है? इसके कितने किनारे हैं? इस जगह को कहते हैं केंद्रीय हेक्सागन। नक्शे से पता लगाओ। एक, अगर तुम राजपथ पर चल रहे हो तो इंडिया गेट के बाद तुम्हारे किस तरफ़ चिल्ड्रन पार्क होगा? दो, इनमें से कौन सी सड़कें आपस में सबसे बड़ा कोण बनाती हैं? क, मानसिंह रोड और शाहजहां रोड। ख, अशोक रोड और मानसिंह रोड। इंडिया गेट से परे बनने वाला कोण। ग, जनपथ और राजपथ। तीन, इनमें से कौन सी सड़कें आपस में समकोण बनाती हैं? पेज 115। परेड का इंतज़ार। परेड का इंतज़ार करते हुए कांचा और उसके कुछ दोस्त सोच रहे थे कि परेड कहाँ खत्म होगी। कांचा के पास वह अखबार था जिसमें परेड का रास्ता दिखाया हुआ था।
यहाँ दिए नक्शे में
विजय चौक, राजपथ, इंडिया गेट, तिलक मार्ग, बहादुर शाह ज़फ़र मार्ग, सुभाष मार्ग, लाल किला। उत्तर। नक्शा तीन। बच्चे परेड का रास्ता पता करने के लिए इस नक्शे को देखने लगे। लाल किला, चांदनी चौक रोड, सुभाष मार्ग, जामा मस्जिद, Rajghat, medical college, Connaught Place, doll museum, Bahadur Shah Zafar Marg, ring road, Indira Gandhi stadium, Yamuna नदी, पूर्व, पश्चिम, दक्षिण, Pragati Maidan, ring road, national stadium, Rafi Marg, Janpath, Tilak Marg, Rashtrapati Bhavan, Vijay Chowk, ग्यारह मूर्ति। स्केल दो Centimeter बराबर एक Kilometer.
दिए गए हैं।
पेज 116। अरे देखो, यह इंडिया गेट है और यह रहा राष्ट्रपति भवन। मेरी माँ ने मुझे बताया था कि विजय चौक से लेकर इंडिया गेट तक राजपथ दो Kilometer लंबा है।
इनके बीच यह लंबी सड़क राजपथ है। इस नक्शे पर यह लगभग चार Centimeter लंबा दिखाया है। इसलिए नक्शे के चार Centimeter धरती पर दो Kilometer के बराबर है। चलो अंदाज़ा लगाएँ कि राजपथ कितने Kilometer लंबा है। तुम ठीक कह रहे हो। देखो, नक्शे के नीचे लिखा है स्केल, दो Centimeter बराबर एक Kilometer. नक्शे में रास्ता दिखाओ। एक, नक्शा तीन में परेड का रास्ता दिखाओ और इंडिया गेट व राजपथ पर निशान लगाओ। दो, नक्शे को जांचो और पता लगाओ। क, कौन सी सड़क सबसे लंबी है? बहादुर शाह ज़फ़र मार्ग, सुभाष मार्ग, तिलक मार्ग। ख, अगर रूबिया जामा मस्जिद की ओर से परेड देखने आ रही है तो सोचो उसे कितना दूर तक चलना पड़ेगा। ग, परेड का पूरा रास्ता लगभग कितना लंबा है? तीन Kilometer, सोलह Kilometer, पच्चीस Kilometer, आठ Kilometer. जैसे जैसे परेड आगे बढ़ी, उन्हें कुछ बच्चे हाथी पर आते हुए दिखे। ये वही बच्चे हैं जिन्हें बहादुरी के लिए इनाम दिया गया। उसके बाद अलग अलग स्कूलों के बच्चों ने तरह तरह के नृत्य और करतब दिखाए। बच्चे परेड के साथ लाल किले तक जाना चाहते थे। गप्पू लाल किला पहले देख चुका था तो वह बाकी बच्चों को उसके बारे में बताने लगा। बच्चों को समझ आना चाहिए कि नक्शे में स्केल की क्या ज़रूरत है। हमें इस बात पर चर्चा करनी चाहिए कि जब हम एक बड़े क्षेत्र को छोटे से कागज़ पर दिखाते हैं तो हर हिस्से को एक निश्चित अनुपात में कम करना पड़ता है, जिससे कि जगहों की आपसी दूरी और स्थिति वैसी ही बनी रहे। पेज 117। गप्पू की लाल किले की यात्रा। जब हम लाल किले पहुँचे तो वहाँ टिकट लेने के लिए लंबी लाइन लगी हुई थी। लाल किले के मुख्य गेट को लाहौरी गेट कहते हैं। उससे अंदर घुसकर हम बाईं ओर एक लंबे गलियारे में पहुँचे, जिसके दोनों तरफ़ छोटी छोटी दुकानें बनी थीं। इस जगह को मीना बाज़ार कहते हैं। वहाँ से मैंने अपनी बहन के लिए चूड़ियाँ खरीदी। यहाँ लाल किले का चित्र दिया गया है। यहाँ लाल किले के मीना बाज़ार का भी चित्र है और बाहरी लाहौरी गेट का भी चित्र है। नक्शा चार, उत्तर, दक्षिण, पूर्व, पश्चिम, रिंग रोड, मोती मस्जिद, हम्माम, आरामगाह, रंगमहल, मोती महल, दीवान खास, दीवान आम, लाल किला, नक्कार खाना, मीना बाज़ार, लाहौरी गेट।
सुभाष मार्ग। स्केल एक Centimeter बराबर सौ Meter. पेज 118। यहाँ लाल किले के कुछ अंदरूनी चित्र दिए गए हैं। नक्कार खाना, जहाँ ड्रम बजाकर राजा का संदेश सुनाया जाता था। वहाँ से सीधे नक्कार खाना होते हुए तुम दीवाने आम पहुँच सकते हो। यह वही जगह है जहाँ राजा आम जनता से मिला करते थे। दीवाने आम से सीधे सामने बढ़ते हुए हमने रंग महल देखा। यह बहुत खूबसूरत इमारत है। हमारे बाईं तरफ़ तीन इमारतें और थीं। इन इमारतों को नक्शे में ढूंढो। हम रंग महल से बाएँ मुड़कर दीवाने खास पहुँचे, जहाँ राजा अपने मंत्रियों और खास लोगों से मिला करते थे। दाएँ से रंग महल, आरामगाह और दीवाने खास। रंग महल के अंदर, दीवाने खास के अंदर, नक्शा चार में ढूंढो। क। इनमें से कौन सी इमारत यमुना नदी के Zyada पास है, दीवाने आम या दीवाने खास? ख। किन दो इमारतों के बीच में आरामगाह है? ग। रंगमहल से हमाम की ओर जाते हुए तुम किन इमारतों के सामने से गुजरोगे? घ। इस नक्शे में मीना बाज़ार से सबसे दूर कौन सी इमारत है? अंग। दीवान खास से लाहौरी गेट लगभग कितनी दूर है? पेज 119। बड़ा करो, छोटा करो। यहाँ कुछ चित्र हैं। यहाँ कुछ चित्र एक Centimeter खानों वाली जाली पर बनाए गए हैं। उन्हीं चित्रों को दो Centimeter और एक बटा दो Centimeter वाली जालियों पर बनाने की कोशिश करो। एक चित्र यहाँ बनाया गया है। एक बटा दो Centimeter Grid, एक Centimeter Grid, दो Centimeter Grid. एक खाने की भुजाओं को दो गुना बड़ा बनाया गया है। क्या इसका क्षेत्रफल भी दो गुना बढ़ेगा? चित्रों या नक्शों को छोटा बड़ा करने की प्रक्रिया कक्षा के फर्श या मिट्टी के मैदान पर भी की जा सकती है। इस गतिविधि को नक्शों में स्केल के उपयोग से जोड़ें, जिससे कि छोटा बड़ा करने पर आकृति नहीं बदलती है। पेज 120। आओ कोशिश करें। यह परेड वाले रास्ते नक्शा तीन से लिया गया एक छोटा सा हिस्सा है। एक Centimeter Grid. एक, क्या तुम पहचान सकते हो कि यह नक्शे का कौन सा हिस्सा है?
दो, अब इसे दो Centimeter Grid में बड़ा बनाने की कोशिश करो। याद रखना कि नक्शे की आकृति न बदले। तीन, अगर हम परेड के पूरे रास्ते को एक बटा दो Centimeter के Grid पर बनाने की कोशिश करें तो उसका स्केल क्या होगा? नक्शे पर एक Centimeter बराबर ज़मीन पर एक Kilometer. नक्शे पर एक बटा दो Centimeter बराबर ज़मीन पर एक Kilometer. नक्शे पर दो Centimeter बराबर ज़मीन पर एक Kilometer. दो Centimeter Grid. भारत के अलग अलग राज्यों से आए नर्तक। बच्चों ने बहुत सी झांकियों और नर्तकों को देखा। यहाँ कुछ झांकियों के चित्र हैं और कुछ बच्चे हैं। कर्नाटक से आए नर्तक सबसे अच्छे थे। इन लोगों को दिल्ली आने के लिए कितनी दूर यात्रा करनी पड़ी? मुझे त्रिपुरा का नाच पसंद आया। सिक्किम और त्रिपुरा दिल्ली से दूर हैं, पर हरियाणा और उत्तराखंड पास हैं। पेज 121। नीचे दिए गए भारत के नक्शे पर ध्यान दो और उन राज्यों को ढूंढो जिनके बारे में ये बच्चे बात कर रहे हैं। उत्तर, दक्षिण, पूर्व, पश्चिम। नक्शा पाँच। यह नक्शा केवल अनुमानित स्केल पर बना है ताकि बच्चे आसानी से दूरी, क्षेत्रफल और दिशाओं का अंदाज़ा लगा सकें। यहाँ भारत का एक नक्शा दिया गया है। इसमें भारत के सभी राज्य अलग-अलग रंगों से दिखाए गए हैं। लद्दाख, श्रीनगर, जम्मू और कश्मीर, लेह, हिमाचल प्रदेश, शिमला, चंडीगढ़, पंजाब, उत्तराखंड, हरियाणा, दिल्ली, जयपुर, श्रीनगर, उत्तर प्रदेश, सिक्किम, बिहार, मेघालय, असम, अरुणाचल प्रदेश, नागालैंड, मणिपुर, मिजोरम, पश्चिम बंगाल, झारखंड, छत्तीसगढ़, भोपाल, मध्य प्रदेश, गुजरात, उड़ीसा, त्रिपुरा, मुंबई, महाराष्ट्र, तेलंगाना, आंध्र प्रदेश, गोवा, कर्नाटक, बंगलौर, तमिलनाडु, पुदुच्चेरी, केरल, दक्षिण, पैमाने पर नहीं, अंडमान और निकोबार द्वीप समूह, भारत, पोर्ट ब्लेयर, भारत, बंगाल की खाड़ी, अरब सागर, मुंबई। एक, कर्नाटक की टीम बेंगलोर से चली और उत्तर दिशा की ओर बढ़ी। दिल्ली तक पहुँचने में इसे किन किन राज्यों से गुजरना पड़ा होगा? भारत के नक्शे से ढूंढो। क्योंकि बच्चों को पहली बार दिशाओं से अवगत कराया जा रहा है, उन्हें कई प्रकार की गतिविधियाँ करवाने की ज़रूरत है, जिससे वे ऐसी भाषा का उपयोग आसानी से कर सकें, जैसे कि उत्तर की ओर, दक्षिण की तरफ़, पूर्व दिशा में, मध्य प्रदेश के पश्चिम में आदि।
जमीन पर नक्शे बनाकर बच्चों को ही नक्शे पर खड़ा किया जा सकता है, जिससे वे इस तरह की बातें करें। वेंकट शांति के दक्षिण में खड़ा है, महाराष्ट्र गुजरात के पूर्व में है, आदि। पेज 122। दो, जम्मू कश्मीर दिल्ली से उत्तर दिशा में पड़ता है, इसलिए वहां से आने वाली टीम दिल्ली पहुंचने के लिए दक्षिण की ओर चलती है। वे कौन-कौन से राज्यों से गुजरते हैं? तीन, नोनू गुजरात में रहता है। नोनू का मित्र जावेद पश्चिम बंगाल में रहता है। नोनू अपने मित्र के पास जाना चाहता है। वह किस दिशा में यात्रा करेगा? क, पश्चिम की तरफ, ख, पूर्व की तरफ, ग, दक्षिण की तरफ, घ, उत्तर की तरफ। चार, क्या जम्मू कश्मीर के उत्तर में कोई राज्य है? पाँच, क्या गुजरात के पश्चिम में कोई राज्य है? छह, यदि नक्शे पर एक Centimeter जमीन पर 200 Kilometer दिखाता है तो पता करो। क, दिल्ली से जयपुर लगभग कितनी दूर है? अ, 50 Kilometer, ब, 500 Kilometer, स, 250 Kilometer. ख, अंदाजा लगाओ जयपुर से भोपाल कितना दूर है। नक्शे पर बराबर खाली जगह Centimeter, वास्तव में बराबर खाली जगह Kilometer. सात, नक्शे को समझकर उत्तर दो। क, कौन सा राज्य चार अन्य राज्यों से घिरा है? ख, किस राज्य का क्षेत्रफल सबसे Zyada है? अगर उसका नाम नक्शे में नहीं है तो अपने अध्यापक अथवा माता-पिता से पूछ कर पता करो। बताओ तुमने उत्तर की खोज कैसे की? ग, कौन से राज्य का क्षेत्रफल सिक्किम से लगभग आठ गुना है? उत्तर प्रदेश, त्रिपुरा, महाराष्ट्र, हिमाचल प्रदेश। घ, राजस्थान का क्षेत्रफल पंजाब राज्य के क्षेत्रफल से लगभग कितने गुना Zyada है? पेज 123। समुद्र। यहाँ समुद्र का चित्र है जिसके किनारे एक बच्चा खड़ा है। बाला समुद्र तट पर खड़ा विशाल समुद्र को देख रहा है। ऐसा लग रहा है कि समुद्र का कहीं कोई अंत नहीं है। क्या कभी तुम समुद्र के पास गए हो? चित्र में समुद्र कहाँ है? भारत के नक्शे में समुद्र को ढूंढो। नक्शे में समुद्र को किस रंग से दिखाया गया है? उन राज्यों पर निशान लगाओ जिनके एक तरफ समुद्र है। एक ऐसे राज्य का नाम लिखो जिसके किसी ओर भी समुद्र नहीं है। पता करो। अलग-अलग नक्शों पर विचार करो। आस पड़ोस के नक्शे, भारत के नक्शे और विश्व के नक्शे में उपयोग किए गए अलग-अलग स्केल की तुलना करो। राज्यों के बीच रेखाएं। नक्शे पर राज्यों के बीच बनी रेखाओं को देखकर साबू सोच में पड़ गया।
यहाँ दो बच्चे दिखाए गए हैं। मैं दिल्ली से हरियाणा और हरियाणा से राजस्थान तक गया हूँ, पर कहीं भी मुझे सड़क या ज़मीन पर कोई रेखा नज़र नहीं आई। ये नक्शे में कैसे हैं? नहीं, धरती पर कोई भी लाइन नहीं खींची गई है। नक्शे से हमें यही पता चलता है कि कहाँ एक राज्य खत्म होता है और दूसरा शुरू होता है। ओह हाँ, हमने सीमा पर टोल टैक्स दिया था। मैंने एक बहुत बड़ा बोर्ड लगा देखा है जिस पर लिखा था, हरियाणा में आपका स्वागत है। पेज 124। शहरों के बीच की दूरी। नक्शा छः। छोला घाट, भेलपुर, ढोकलाबाद, बर्फी नगर, इडलीपुर। स्केल 10 Kilometer बराबर नक्शे पर एक Centimeter. ये पाँच शहर हैं, पता करो। एक, इस नक्शे में इडलीपुर से बर्फी नगर कितने Centimeter दूर है? दो, अगर इडलीपुर से बर्फी नगर तक जाना पड़े तो तुम्हें कितने Kilometer चलना पड़ेगा? तीन, इडलीपुर और बर्फी नगर के बीच आधे रास्ते पर थुकपा ग्राम है, उसे टी के निशान से दर्शाओ। चार, जलेबीपुर नाम का एक शहर छोला घाट और ढोकलाबाद दोनों से 35 Kilometer दूर है। क्या लगता है वह कहाँ हो सकता है? उसके लिए जे का निशान लगाओ। पाँच, भेलपुर और छोला घाट के बीच के रास्ते की दूरी पता लगाओ। तुम धागे को इस्तेमाल कर सकते हो। आशी का स्कूल। आशी का स्कूल ऊपर से इस तरह दिखता है। स्कूल के नक्शे पर विचार करो और खाने गिनकर पता लगाओ। नक्शा सात। यहाँ एक नक्शा दिया गया है
जिसमें स्कूल की अलग-अलग जगहें अलग-अलग रंगों के माध्यम से समझाई गई हैं।
बगीचा, स्कूल सभा मैदान, हॉल, खिड़की, तीसरी ए, पांचवीं, पहली, दरवाज़ा, नवीं, सातवीं, छठी ए, तीसरी बी, चौथी, पहली, दसवीं, आठवीं, छठी बी, दफ्तर, खेल का मैदान, गेट, पेज 125। एक, स्कूल सभा मैदान का क्षेत्रफल दफ्तर के क्षेत्रफल से कितना गुना Zyada है? दो, हर कक्षा की लंबाई और चौड़ाई कितनी है? क, लंबाई पाँच Meter, चौड़ाई चार Meter. ख, लंबाई दो Meter, चौड़ाई एक Meter. ग, लंबाई बारह Meter, चौड़ाई दस Meter. घ, लंबाई पाँच Meter, चौड़ाई पाँच Meter.
तीन, आशी के स्कूल के सभी कमरे कुछ ऐसे दिखाई देते हैं। नक्शा आठ। यहाँ स्कूल के कमरे दिखाए गए हैं। श्यामपट्ट, खिड़की खिड़की, अलमारी, बेंच, सूचना पट, दरवाज़ा, प्रदर्श पट। ध्यान से देखकर उत्तर दो। क। इनमें से कौन सा श्यामपट्ट के बिल्कुल सामने है? अलमारी, खिड़की, सूचना पट, प्रदर्श पट। ख। एक बार फिर स्कूल के नक्शे को देखो। अंदाजे से निशान लगाओ कि इन्हें कहाँ होना चाहिए। तीसरी ए और सातवीं में श्यामपट्ट, चौथी और दसवीं में अलमारी, पांचवीं और छठी बी में सूचना पट, दूसरी में बीच की पंक्ति में अंतिम सीट, प्रदर्श पट पहली में। ग। क्या तीसरी ए में बैठे बच्चों को खेल का मैदान दिखाई देता है? इसी के साथ चौदह अध्यायों वाली इस पुस्तक का आठवां अध्याय पूरा हुआ। स्वर मोइनुल हसन नियाजी।
तकनीकी नियंत्रण बैटलैंग लिंगदोह, तकनीकी सहायक विकास संघवान, निर्माण सहयोग रुचि शर्मा।
निर्माण एवं निर्देशन विमलेश चौधरी। प्रस्तुति C I E T N C E R T New Delhi, Bharat.